Hello दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल नॉलेज world Hindi में। आपने कई बार महसूस किया होगा कि कोई शक्ति है जो आपको बुला रही हो, या जहाँ जहाँ आप जाते हैं वहाँ पर किसी अदृश्य शक्ति के होने का एहसास होता होगा। और कभी-कभी तो बहुत से लोगों को भूत जैसी आकृति भी दिख जाती होगी। हालांकि ये सबके साथ नहीं होता, लेकिन आपने ऐसा शायद ही कभी सुना हो कि किसी इंसान ने भगवान यानी कि ईश्वर को देख लिया हो। लेकिन ऐसा क्यों होता है कि हमें बुरी आत्माएं तो दिख जाती है लेकिन भगवान नहीं दिखते? आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे कि ऐसा हमारे साथ क्यों होता है कि हमें आत्माएं या कोई अदृश्य शक्ति तो दिख जाती है लेकिन भगवान नहीं दिखते। क्योंकि ये बात तो साफ है कि अगर बुरी आत्मा है तो अच्छी शक्ति भी है, अगर आत्मा है तो भगवान भी है। लेकिन ये वीडियो शुरू करने से पहले हमारे चैनल को Subscribe करके बेल आइकन दबा दें। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। हमारे हिंदू धर्म में बहुत अच्छे से प्रेत योनि, पिशाच योनि और देव योनि के बारे में बताया गया है। हमारे हिंदू धर्म के अनुसार यानी कि ग्रंथों के अनुसार प्रेत पिशाच योनि अधूरी योनि होती है और सामान्यतः इनका शरीर दो तत्वों से मिलकर बना होता है। पहला है वायु तत्व और दूसरा है अग्नि, इसलिए वे हमें दिखाई नहीं देते। लेकिन जब कोई प्रेत पिशाच अपनी अधूरी इच्छा को पूरा करने के लिए बहुत ज़्यादा उत्सुक हो जाता है, तब वो लंबा अनुसंधान करके अपने शरीर में आकाश तत्व को कुछ देर के लिए समाविष्ट कर लेता है, जिससे कि वो मानव को दिखने लगता है, लेकिन तभी तक के लिए जब तक आकाश तत्व उसके शरीर में है। लेकिन इस स्थिति में कोई उनके शरीर को छू नहीं सकता, क्योंकि वो वायु से बना होता है, वो वायु का ही रूप होता है। उसे छूने वाले का हाथ उनके शरीर के आर पार निकल जाता है, जैसा कि आपने कई डरावनी फिल्मों में देखा होगा। इतना ही नहीं, जो बहुत ज़्यादा परेशान प्रेत पिशाच होते हैं वो छूने का भी एहसास पा लेते हैं। इसीलिए वे बहुत ज़्यादा प्रयास करके अपने अंदर आकाश तत्व के साथ साथ जल तत्व का भी समावेश कर लेते हैं, जिससे कुछ देर के लिए उन्हें स्पर्श का भी अनुभव मिल जाता है। लेकिन इस परिस्थिति में यदि कोई आदमी उस प्रेत पिशाच को छू ले तो उसे ऐसा लगेगा जैसे उसने किसी बर्फ़ को छू लिया हो। मतलब इतना ठंडा होता है उनका शरीर, किसी बर्फ़ के समान। प्रेत पिशाच योनि वाले चाहे कुछ भी कर ले, वो पांचों तत्व यानी पृथ्वी तत्व का अपने शरीर में समावेश नहीं कर सकते। तो चलिए अब बात करते हैं कि हम देवताओं या भगवान को क्यों नहीं देख पाते। दरअसल देव योनि में शरीर छह तत्वों से बना हुआ होता है, जिसमें वायु, जल, अग्नि, आकाश, पृथ्वी तत्वों के अलावा अक्षर तत्व भी होता है। ये अक्षर तत्व वो तत्व होता है जो इन दिव्य लोगों के लिए इन दिव्य शरीरों का रक्षण यानी कि नाश नहीं होने देता और इन्हें हमेशा युवक, महाबली और अमर बनाए रखता है।
इसीलिए इन देवताओं का शरीर सामान्य मानव बर्दाश्त नहीं कर पाते। अगर इन देवताओं को मानव नंगी आंखों से देख ले तो देवताओं की दिव्य तेज से मानव अंधा भी हो सकता है और उसकी त्वचा भी जल जाएगी। अगर ये देव अपने अक्षर तत्व को कुछ देर के लिए अपने शरीर से बाहर कर दे तो हर इंसान इन्हें आसानी से देख सकता है। तो दोस्तों, ये सभी बातें हिंदू धर्म ग्रंथों के आधार पर बताई गई हैं। इस वीडियो में बताई गई किसी भी बात की हम पुष्टि नहीं करते। आज के लिए इतना ही। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलना। तब तक के लिए बाय।